भाजपा की ओर से पार्टी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने एक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए आम आदमी पार्टी पर तीखा प्रहार किया है। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि केजरीवाल का ईमानदारी और बेईमानी का सर्टिफिकेट अदालत से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भाजपा प्रवक्ता ने केजरीवाल पर कटाक्ष करते हुए कहा कि यह हैरानी की बात है कि आप नेता ने यह नहीं कहा कि अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन भी उनसे डरते हैं। शराब चोर अपने आप को माखन चोर बता रहे हैं। पात्रा ने आगे कहा कि सीएम केजरीवाल दावा करते हैं कि उनकी पार्टी कट्टर ईमानदार है, लेकिन वास्तव में आप कट्टर बेईमान और भ्रष्ट पार्टी है।
अन्ना हजारे जी ने सही कहा था कि अरविंद केजरीवाल जी के दिमाग पे पावर चढ़ गया है और चिट्ठी लिख करके अन्ना हजारे जी ने ये बात पूरे हिंदुस्तान को बताई थी। आज जिस प्रकार की भाषा और जिस प्रकार की झूठी बातों का भाषण और उसका पुलिंदा अरविंद केजरीवाल ने अपने एक बैठक में रखा है, वो अपने आप में अन्ना हजारे जी की इन बातों को चरितार्थ करता है, उसे सत्य कहता है। आज ऐसा लगता है कि इंडियन जुडिशरी से बड़ा केजरीवाल जी का सर्टिफिकेट है। कोई इंडियन जुडिशरी की सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। अगर केजरीवाल जी कह दें कि फलाना आदमी ऑनेस्ट है तो वो ऑनेस्ट है। अगर वो कह दें कि ये सारे लोग भ्रष्ट हैं तो वही भ्रष्ट है। ये सबसे बड़े केजरीवाल जी का सर्टिफिकेट है। इनका पुराना जो नौटंकी है वो आरंभ हो गया है। आपको याद होगा, कोई भी चुनाव आता है, किसी भी राज्य में कोई चुनाव आता है तो इसी प्रकार की नौटंकी केजरीवाल जी की चालू हो जाती है। वो उस राज्य में जाते हैं और कहते हैं, बस मैं ही फर्स्ट आने वाला हूं, मैं ही जीतने वाला हूं, हम जीत गए हैं, हमारे सर्वे आ गए हैं और सब डरे हुए हैं। जो भारत की सरकार है डरी हुई है, गुजरात की सरकार डरी हुई है, बाकी सारी सरकारें डरी हुई है। याद करिए, ऐसे ही जाके हिमाचल में बोल रहे थे कि सब डरे हुए हैं। पूरी की पूरी पार्टी हिमाचल की जो आम आदमी पार्टी है वो आज पता नहीं कहां डिसइंटीग्रेट हो गई है, दिख ही नहीं रही, सब छोड़ के चले गए। उत्तराखंड में जाके इसी प्रकार का भाषण कर रहे थे कि चुनाव आ गया है जी, हम तो जीत जाएंगे, हम तो फर्स्ट आने वाले हैं। सीएम का कैंडिडेट भी घोषित कर दिया था उनके पार्टी के अध्यक्ष को। याद करिए किस प्रकार से उनके पार्टी के अध्यक्ष ने खुद आम आदमी पार्टी को छोड़ दिया। मुझे तो आश्चर्य हो रहा है अभी तक जो बाइडन पे हमला क्यों नहीं बोला है। ये जो बाइडन भी डरे हुए हैं आम आदमी पार्टी से और केजरीवाल से, और वहां भी उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा है, क्योंकि विश्व में तो बात ही हो रही है। इनकी हो हल्ला क्लिनिक इत्यादि इत्यादि के बारे में पूरे विश्व में बात हो रही है। तो अब डरना सिर्फ बाइडन जी को बाकी है, बाकी तो सब डरे ही हुए।
बंधुगण, आत्ममुग्धता, जिसको अंग्रेजी में मेगैलोमैनियक कहते हैं, इस विषय में सुना था मगर आज पहली बार हमने देखा। दो राज्य में सरकार बनने के बाद मैं भगवान बन गया हूं। अरविंद केजरीवाल जी अब भगवान बन गए। मानव इतिहास में इंसान से भगवान बनने का ये जो सफर है, इतने कम समय के अंदर पूरा करने वाला वो पहले व्यक्ति है। कान्हा बन गए हैं वो, केवल भगवान ही नहीं, कान्हा और कृष्ण और राक्षसों का वध कर रहे हैं। एक्साइज चोरी करने वाला, शराब में से कट खाने वाला अपने आप को माखन चोर से कंपेयर कर रहा है। कमाल है। इस लेवल का मेगैलोमैनिक एटीट्यूड हमने किसी भी नेता, अरे महात्मा गांधी जिन्होंने हिंदुस्तान को आजाद कराया, उन्होंने कहा मैं हिंदुस्तान का सेवक हूं, वो साधारण व्यक्ति बने रहे। 18 राज्यों में हमारी सरकार, हम कहते हैं कि हम लोग सेवक हैं, जनता जनार्दन है, भगवान कोई है तो वो जनता है। और यहां केजरीवाल जी कान्हा बन गए, भगवान बन गए। वाह, आप कट्टर ईमानदार पार्टी नहीं है, कट्टर बेईमान और कट्टर भ्रष्ट पार्टी है, जो जेल जाने के लिए भी अपने मंत्रियों को प्रोत्साहित कर रहे हैं कि तुम भले ही जेल जाओ मगर कट लाके मेरे जेब में भरो पहले। The Delhi government's debt increased by nearly 7 percentage in the 4 years period up to 2019-20. चार वर्षों में 7 गुना बढ़ गया जो दिल्ली का डेट, जिसको डेट को हिंदी में कर्ज कहते हैं। क्यों बढ़ गया ये आप सभी जानते हैं। The debt increased by rupees 2268.93 crore, लगभग 3000 करोड़ का कर्ज दिल्ली के ऊपर। और क्यों ना हो, जब आप 144 करोड़ रुपया शराब ठेकेदारों का माफ कर देते हैं, जब डिस्कॉम के साथ जिस प्रकार का आप देख रहे हैं बिजली को लेकर घोटाला कर रहे हैं, आप डीटीसी बस में हजारों करोड़ का घोटाला कर रहे हैं, तो 3000 करोड़ का जो कर्जा है वो तो होगा। फिर भी सीएजी कहती है जो सरप्लस दिल्ली में दिखाया जाता है ना, वो क्यों दिखाया जाता है, मैं पढ़ देता हूं। The Delhi government has been able to maintain revenue service surplus on account of pension liabilities of its employees being borne by the central government, the report printed. Arvind Kejriwal ji, नंबर दो के काम करने से भारत नंबर वन कभी नहीं बन पाएगा। अगर आप नंबर दो के काम करेंगे, आप शराब घोटाला करेंगे तो भारत नंबर वन कभी नहीं बनेगा। अगर राशन कार्ड में आप महिलाओं का उत्पीड़न करेंगे तो भारत नंबर वन कभी नहीं बनेगा। यदि आप डीटीसी बस खरीदने में हज़ारों करोड़ का घोटाला करेंगे तो भारत नंबर वन कभी नहीं बनेगा। 500 स्कूल बनाएँगे बोल करके, पुराने स्कूलों को रंग रोगन करके, आज आप अगर लिस्ट नहीं दे पाएँगे स्कूलों का तो भारत नंबर वन कभी नहीं बनेगा।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।